हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है C oblique window oblique system thirty two oblique M S V C P one four zero dot D L L is either not design to run on window contain error zero X C double zero double zero one two five. इस तरह का error आता है तो इसको कैसे fix करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। यदि आपके केस में भी इस तरह का error आता है तो इसको fix करने के लिए बहुत सा तरीका है, इनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ कैसे आपको fix करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है विजुअल सी प्लस प्लस, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद two thousand fifteen to two thousand twenty two इस तरह से आप टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा विजुअल स्टूडियो दो हज़ार पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, बाईस। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के दिख जाएगा छियासी के लिए यहाँ से, चौंसठ बिट के लिए यहाँ से डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, इन दोनों को आपको डाउनलोड कर लेना है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद न्यू टैब के ऊपर आप क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हो पास सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये डाउनलोड हो जाएगा। इसी तरह चौंसठ बिट को भी आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। दोनों को इस तरह से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने इसको डाउनलोड किया है। वहां पे आपको इस तरह से ई एक्स ई दिख जाएगा। तो इस तरह से आप दोनों ई एक्स ई डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, इस ई एक्स ई के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रॉपर्टी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। इसी तरह आपको क्या करना है, इसको भी सेम तरीके से आपको सेम चीज कर लेना है। यहाँ पे चेक कर लीजिएगा, अनब्लॉक दिखता है तो इसको टिक मार्क करके अप्लाई कीजिएगा, नहीं दिखता है तो ओके करके बाहर आ जाइएगा। अब आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। सेम तरीके से इसको भी आपको इंस्टॉल कर लेना है, यानी दोनों को आपको इस तरह से इंस्टॉल कर लेना है। इस तरह से आप दोनों को इंस्टॉल कर लीजिएगा। यदि आपके केस में सिक्सटी फोर बिट होगा तो थर्टी टू बिट और सिक्सटी फोर बिट दोनों को इंस्टॉल करना है। यदि आपके केस में थर्टी टू बिट है तो आपको क्या करना है, एटी सिक्स वाला यानी थर्टी टू बिट ही एक ही इंस्टॉल करना है। तो इस तरह से आप दोनों को इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद यदि आप इस ई एक्स ई को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, या नहीं तो यहाँ से इसको डिलीट करना चाहते हैं तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। इंस्टॉलेशन होने के बाद अब आपको क्या करना है, एक बार सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट कर दीजिएगा। एक बार आपको सिस्टम जरूर रीस्टार्ट कर देना है।
रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में जो ये प्रॉब्लम आ रहा था यह प्रॉब्लम fix हो गया होगा। मान लीजिए अभी भी प्रॉब्लम fix नहीं होता है तो आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऐप, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा इंस्टॉलेशन ऐप, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करके देख लीजिएगा, कहीं पे भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा Microsoft Visual C plus plus two thousand fifteen to two thousand twenty two. इस तरह से आपके केस में यहाँ पे दो एंट्री दिख जाएगा, यानी एक सिक्सटी फोर बिट एक एटी सिक्स बिट। तो आपको क्या करना है, यहाँ से आपको अनइंस्टॉल कर देना है। यहाँ से अनइंस्टॉल कर दीजिएगा, दोनों को आप यहाँ से अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। अनइंस्टॉल होने के बाद आपको क्या करना है, एक बार सिस्टम को आपको रीस्टार्ट कर देना है। एक बार यहाँ से रीस्टार्ट कर दीजिएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, फिर से यहाँ से आपको दोनों को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोबारा इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉलेशन होने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में जो ये प्रॉब्लम आ रहा था ये प्रॉब्लम fix हो गया होगा। अगर मान लीजिए फिर भी प्रॉब्लम fix नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा विजुअल स्टूडियो दो हज़ार तेरह। तो आपको क्या करना है, इसको भी यहाँ पे दोनों सेम तरीके से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। यहाँ से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद रीस्टार्ट करके चेक कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा Visual Studio two zero one two, ये वाला वर्जन भी आपको यहाँ से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद चेक कीजिएगा आपके केस में प्रॉब्लम fix हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता है तो ये वाला इंस्टॉल करके चेक कीजिएगा। तो इस तरह से यहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है। एक एक करके सभी को इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद चेक कीजिएगा आपके केस में जो भी प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.